अजिस तल्वा आईए इनसानी अजबी निजाम दे हुमन नर्वस सिस्टम्स का मताला करती है अजिस तल्वा याद रहे इनसानी अजबी निजाम के तीन एहम हिसे होते हैं इन में सबसे पहले नमबर एक मरकजी अस्बी निजाम सेंटरल नर्वस सिस्टम्स नमबर दो मुहिती अस्बी निजाम प्रीफेरंग नर्वस सिस्टम्स और नमबर तीन खुद इख्तियारी अस्बी निजाम आटोनॉमिक नर्वस सिस्टम्स इन में सबसे पहले मरकजी अस्बी निजाम सेंटर नखाई दोर पर मुश्टमिल होता है ये जिस्म की तमाम सरगर्वियों पर काबू रखता है और इन्हें बाकाईदी से अंजाम देता है आप वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन में दिमाग छोटा दिमाग दिमागी तना और नखाई दोर से मतलिक मालूमात को देखेगे आप तमाम तलबा इन मालूमात को जरूर पड़ेए नमबर दो मोहिती असबी निजाम प्रिफेरल नर्वस सिस्टम ये जिस्म में मौझूद आसाप और आसापी जाल पर मुश्टमिल होता है ये दिमागी आसाप और नखाई आसाप से मिलकर बनता है ये आसाप जिस्म के म मुख्तलिफ हिस्सों को मरकजी असिति निजाम से जोडते है याद रहें ये आसाप दो किस्म के होते है नमबर एक कहां फी आसाप नमबर दो नखाई आसाप कहां फी आसाप दिमाग से निकलने वाले आसाप को कहां फी आसाप कहते है जिनमें सर, सीना और पेट के मुख्त कलिव हिस्सों से यह आसाप जुड़े होते हैं कहफी आसाप की बारा जुड़िया होती है नंबर दो नखाई आसाप नखाई डोर से निकलने वाले आसाप नखाई आसाप कहलाते हैं यह हाथ पैर जिल्द और जिस्म के दूसरे हिस्सों से जुड़े हुए होते हैं इन पर तीन खुद अख्तियारी अजबी निजाम आटोनामिक नर्वस सिस्टम ये एक गैर इरादी अजबी अजबी निजाम है जो गैर इरादी हरकात पर काबू रखता है ये निजाम हजबी खौईशा फाल अजबी आजबी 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 जैसे दिल, मेदा और फिप्रो में हम आहगी को बरकरार रखता है आफाले मुनकिसा रिफलेक्स एक्शन माहुल के किसी खेर मतवक्ते महरिक के जवाब भी फौरी रखते अमल को फेल मुनकिसा कहते है रिफलेक्स एक्शन कहते है कुछ वाकियात में हम बगेर कुछ सोचे समझे रखते है इस पर हमारा किसी किसम का कोई काबू नहीं होता है ये अमल यानि माहुल के महरिक को दिया हुआ होता है जो जवाबी अमल है ऐसी हालात में दिमाग के बगेर भी काबू और रहम आहंगी बरकरार रहती है मिसाल के तौर पर गरम बरतन हाथ से मस होते ही हम फौरान हाथ पीचे की जानिब कर लेते है अजिस दल्बा इस सबक का आँखरी हिस्सा कीमियाई काबू केमिकल कंचोल महरिकाब वो कीमियाई अशिया है जो जिसम में कीमियाई कोडिनेशन अम आहंगी को बरकरार रखती है इन महरिकाब का इखराज बेकनाती गदूद या बेनाली वाले गदूद से होता है इन गदूद से बनने वाले महरिकाब को बराए रास्त खून के बहाँ में शामिल कर दिया जाता है याद रहें बेकनाती गदूद और अस्बी निजाम दोनों एक दूसरे के साथ इंदादी बहामी के असुल पर काम करते है अस्बी एहसासाद फूरी लेकिन मुक्तिसर वक्फे तक बरकरार रहती है जबके महरिकाब या फाल काफी तबील अरसे तक मतहरिक रहते है लेकिन ये बहुत ही धीमे होते है अजिस दल्बा आप इस वीडियो के नीचे की जानिब इन तमाम महरिकाब के आफाल नाम और उनके मुतलिक मालूमात को हासिल करेगे आप जरूर नीचे दिये हुए डिस्क्रिप्शन को जरूर पढ़ेगे